श्री राधे राधे। भक्तों, दूध का मक्खन बनना एक लंबी प्रक्रिया के बाद ही होता है। जब तक वो मक्खन नहीं बन जाता है तब तक उसको जल में गिरने से बचाना पड़ता है, क्योंकि दूध यदि जल में गिर गया तो फिर वो निकल नहीं सकता है, उसी में घुल जाता, मिल जाता है। दही भी जल में गिर जाएगा तो घुल मिल जाएगा, अलग नहीं होगा। मट्ठा भी उसमें घुल मिल जाएगा, अलग नहीं होगा। लेकिन जब वो मक्खन बन जाएगा तो जल की चाहे विशाल राशि में उसको गिरा दो, वो अलग ही रहेगा, उसमें घुलेगा नहीं। ऐसे साधना काल में बहुत त्यागमय जीवन जीना होता है साधक को, तमाम भोगों से बचना पड़ता है। लेकिन जब साधना की परिपूर्ण अवस्था आती है तब संसार के सब पदार्थ भगवान के हो जाते हैं, अपनापन हर जगह से समाप्त हो जाता है। तो छोटी से बड़ी वस्तुएं तक सारा ऐश्वर्य, सारे पदार्थ सब ठाकुर जी के हो जाते हैं। तब वो सेवार्थ हो जाते हैं, फिर बंधन कारक नहीं रहते। और सभी संतों के जीवन में देखने को मिलता है कि साधना काल में, साधना काल में बहुत त्याग तपस्या सब करनी होती है, उसके बिना मन असंग नहीं होता है। और जब वो साधना परिपूर्ण हो जाती है तो सर्वस्व प्रभु का दिखलाई पड़ता है, तो भगवान की सेवा में सब कुछ लग जाता है, कहीं भी अपनापन नहीं रह जाता है। रतन सिंह जो बाद में राम रतन दास जी बन जाते हैं, उनकी तीर्थ यात्रा की बात मैं आपको कल सुना रहा था कि वो बद्रीनाथ की तीर्थ यात्रा में गए थे। अब आपको मैंने बताया था उनके पास कुल छः रुपये थे, और छः रुपये इतनी लंबी यात्रा में एक संत ने मांगे तो उन्होंने पूरे के पूरे दे दिए, कुछ भी नहीं बचाया, एक रुपया भी अपने पास। और जब पैदल चलते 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 बद्रीनाथ पहुँचे हैं तो बद्रीनाथ धाम में उनके मन में बद्री नारायण भगवान के चरणों में कुछ द्रव्य समर्पित करने की कामना हुई, पर इनके पास था ही क्या? महान त्यागी, सब कुछ तो छोड़ आए थे। छह रुपए भी अब नहीं थे, जो बच्चे थे वो भी संत को दे दिया था। अब इनकी उंगली में एक चांदी का छल्ला था, अंगूठी भी नहीं, छल्ला पतला सा चांदी का। लेकिन वो धन तो था ही, भले ज़्यादा नहीं था। तो श्री राम रतन दास जी, जो उस समय रत्ना कहे जाते थे, उसी को भगवान के चरणों में समर्पित कर दिया। वो लक्ष्मी की प्रतीक थी, वो मुद्री, वो छल्ला। तो लक्ष्मी को भगवान की सेवा में सौंप करके अब जीवन भर के लिए विरक्त हो गए। अब उनके पास एक भी पैसा नहीं था, पर भगवान तो विश्वम्भर हैं भक्तों ना, भक्तों का विशेष ख्याल करते हैं, अपने भक्तों की उपेक्षा नहीं करते। रतन सिंह बद्रीनारायण की यात्रा समाप्त करके लौट पड़े। हरिद्वार में आए पैदल चलते चलते जब तो दोपहर हो गई थी, भूख बहुत लगी थी। किसी ने बता दिया काली कमली वाले बाबा के क्षेत्र में गए, वहाँ केवल हल्की हल्की दो रोटियां मिलती थी। लाइन में लगने पर दो रोटी मिली, हल्की हल्की। उसको खाने पर तृप्ति बिल्कुल नहीं हुई, क्योंकि बहुत हल्की रोटी थी और दो ही थी केवल। दोबारा मांगने जब पहुंचे दो रोटी, तो रोटी बांटने वाले ने व्यंग करते हुए कहा, साधु होकर दोबारा रोटी मांगते हो? जब सबको दो दो रोटियां दी जा रही हैं तो तुम्हें अधिक कैसे दे दें? रतन सिंह जी के जैसे एक चोट सी लगी कि प्रभु की ओर बढ़ने के लिए एक सीढ़ी और बना दी कि मन में दृढ़ संकल्प किया कि किसी से हम कोई वस्तु ही नहीं मांगेंगे। आज दो रोटी और मांग ली तो ऐसा कहा गया कि तुम साधु हो कि नहीं हो। साधु होता है तो ऐसा नहीं मांगता दोबारा। फिर सोच लिया आप कभी नहीं मांगेंगे किसी से कुछ। और यद्यपि संपत्ति बाद में बहुत आती है Karah Ashram में, लेकिन वो तो भगवान की मान करके वो सब सेवार्थ में लगता था। किंतु उन्होंने अपने व्यक्तिगत जीवन को इसी संकल्प के साथ आजीवन निर्वाह किया था। मांगते कभी नहीं थे कुछ, बिन मांगे जो आ जाएगा प्रभु की इच्छा है, मांगना नहीं है।
रतन सिंह तीर्थ यात्रा करके घर लौट आए। फिर उसके बाद माता को लेकर के रामेश्वरम धाम की यात्रा की। यात्रा से लौट करके वे दिन भर राम नाम लेते रहते थे। कभी कभी तो नाम लेते लेते रोने लग जाते थे। माता इनकी दशा से बहुत चिंतित थी, पर रतन सिंह को कोई चिंता नहीं, वो तो निश्चिंत होकर एकांत प्रिय हो गए थे। एकांत में ram naam jap करते रहते थे और प्रेम विभोर रहते थे। संसार में प्रतिदिन अनंत घटनाएं, अनंत बातें होती रहती हैं, पर उन शिक्षा ग्रहण करने वाला कोई विरला ही होता भक्तों। और ठोकर खाएं कितने भी और कभी भी अंदर चोट न लगे, सुधार कभी न हो, ऐसे तो बहुत से होते हैं। और ठोकर खाने पर सुधारने वाले कोई गिने चुने ही लोग होते हैं भक्तों। मैंने आपको पहले ही बताया था कि एक बार बहुत ज़्यादा वृष्टि हो जाने से गांव ख़त्म हो गया था। गांव के लोगों ने अपना अलग-अलग दूसरी जगह घर बनाकर दूसरा गांव बना लिया था, लेकिन वो अपने वहीं टूटे फूटे घर में रहे। किंतु अब एक घटना और घटी कि कुछ बंजारे जो चलते फिरते रहते हैं, उनका दल आया इनके गांव के पास। वो कस्तूरी, शिलाजीत आदि वस्तुएं बेचते रहते हैं और पक्षियों को मार के खाते। तो जब उन्होंने देखा कि ये कस्तूरी शिलाजीत बेचने वाले ये सब बंजारे लोग जो आए थे, राम रतन के मन मकान के पास में ही रुके थे और दिन भर पक्षी मारना, पक्षी मार मार के खाना भूनना, ये सब जब देखा उन्होंने तो उनको बड़ा कष्ट हुआ और मन ही मन भगवान से प्रार्थना करने लगे कि प्रभु ये कौन सी लीला हो रही मेरे घर के पास, इतने ऐसे लोग आ गए हैं कि सब पक्षियों को मार मार के खाते रहते हैं, मैं कैसे यहाँ रहूँ, ये हिंसा मुझको देखी नहीं जाती है। तो महाराज वो घर छोड़ दिए, चुपचाप घर से निकल गए। अब उनकी माँ विजय कुंवर ने देखा कि रत्ना तो घर में नहीं है, सोचा कि गांव गया होगा जहाँ गांव के लोग अब रहते हैं। सांझ हुई, रात हो गई, लौट के नहीं आए। अब तीर्थ यात्रा तो कहीं गया नहीं है बेटा। माता को बड़ी चिंता हुई। वो उनके गुरुदेव जो रहते थे नूराबाद में, वहाँ भागी हुई गई। और जहाँ पहले देवीराम बोहरे के यहाँ नौकरी करते थे रत्ना, अब नौकरी तो छोड़ चुके थे, लेकिन उन बोहरे सेठ जी के पास गई भागी हुई माँ।
कि वहाँ तो नहीं है। तो देवीराम बोहरे सेठ जी के यहाँ भी नहीं थे और गुरुदेव के पास भी नहीं थे। तो फिर एक कोई चरवाहा आया, वो बताया कि माता तुम परेशान क्यों हो रही हो, आपका बेटा तो कुछ दूर पर जो पहाड़ी है वहाँ तो बिल्कुल त्यागी साधु की तरह से लिंगोटी लगाए बैठा है और वहीं अकेले आंख बंद करके भजन कर रहा हो। तो वो तो ऐसा जो सर्वस्व त्यागी साधु होते हैं, लिंगोटी लगाए हुए बैठे, ऐसे बैठा है। तो वहाँ फिर माता गई, माता को लेकर बहुत से लोग गए, दूर था लेकिन फिर भी गई माता। और लोगों ने भी कहा, माता ने भी कहा कि तुम्हारे घर में तो कोई है नहीं, केवल माँ ही तो है, घर में भजन करो। रत्ना बोले वहाँ तो बहेलियों का दल डेरा डाले हुए, वो पक्षियों को मार मार के खाते रहते हैं, वहाँ अच्छा नहीं लगता है, भजन कैसे करें। लोगों ने कहा कि हम बहेलियों को भगा देंगे, उनके उजाड़ देंगे झोपड़े, चले जाएंगे। रत्ना ने कहा कि नहीं भैया ऐसा मत करो, हम कष्ट उठा लेंगे, पर अपने आराम के लिए किसी का घर बिगाड़ने को हम कैसे कहें। उन लोगों के झुग्गी झोपड़े जो पड़े हैं उनको नहीं उजाड़ना। महाराज माता भी रोने लगी, पड़ोसी पड़ोसी बहुत समझाए, किंतु रत्ना लौट करके उस पहाड़ से गए नहीं। और जंगल तो बहुत कम था वहाँ, एक पीलू का पेड़ था और तो छोटी छोटी घासें थीं। एक टूटा फूटा हनुमान जी का मंदिर था किसी जमाने का। उस हनुमान जी तो थे लेकिन मंदिर तो बहुत टूटा फूटा था। अब वहाँ ऐसे भजन में लगे, लिंगोटी लगाए हुए रत्ना, कि लोग रत्ना कहने में संकोच करने लगे। अब रत्ना बाबा उनको कहा जाता था। रत्ना बाबा उस जो पेड़ मैंने बताया ना पीलू का, कोई पेड़ क्या, वो बहुत छोटा सा पेड़ था, उसी के नीचे बैठे रहते थे एक पत्थर पर। बरसात के दिनों में सारी बरसात रात दिन भीगते रहते। पत्थर पर बैठने रहने से चमड़ी कड़ी हो गई, किसी से कुछ भी नहीं मांगते थे।
माता आकर के उनको भोजन दे जाती थी। ग्राम के लोगों ने टेकरी पर एक झोपड़ी डाल दी पहाड़ी के ऊपर, जहाँ रत्ना अब रत्ना बाबा होकर रह रहे थे। और पूज्य बाबा महाराज टेकरी पर ग्यारह महीने तक रहे। बहुत भयंकर एक महामारी पड़ी संवत 1975 विक्रमी में। ध्यान रखना, ये ईस्वी सन की बात नहीं की जा रही है। मैंने आपको पहले बताया था कि सत्तावन वर्ष कम कर दो तब ईस्वी सन आएगा। ये संवत है। 1975 विक्रमी संवत में महामारी पड़ी थी। अब इस समय अठारह अठहत्तर चल रहा है, दो हज़ार अठहत्तर, मतलब 103 वर्ष पहले की बात है। 103 वर्ष पहले, ये कोरोना से आप समझिए 100 वर्ष पहले की बात। जब कोरोना का शुरुआत हुआ था, कोरोना महामारी के ठीक 100 वर्ष पहले भयानक महामारी पड़ी थी पूरे भारत। उन दिनों वो पहाड़ के ऊपर थे, उस पहाड़ को टेकरी कहा जाता था भक्तों। तो जलती हुई चिताओं को देख करके उनका हृदय, करुणापूर्ण हृदय दुख से भर जाता था। उनको लगता था कि सारा संसार जल रहा है। उनका मन उस समय अपने प्रभु से मिलने के लिए व्याकुल हो गया। वे दिन भर रोते, रात भर रोते, राम जी को पुकारते रहते, रोते रहते। ऐसी महामारी पूरे भारत में फैली थी कि देख करके रत्ना बाबा बहुत ज़्यादा दुखी हो गए। भक्तों, रोते रोते रत्ना बाबा की आंखें सूज गईं। बार बार कहते, हे रघुनाथ जी महाराज, तुम कहाँ हो? आखिर एक रात को उनकी विरह वेदना अधिक बढ़ गई। बड़े जोर से रोने लगे और कहने लगे, हे प्रभु, मुझ पर दया करो। हे राम, तुम्हारे बिना मेरा रोम रोम जला जा रहा है। मेरे नाथ, मुझे चरणों में शरण दो। हृदय इतना व्याकुल हुआ, प्रभु से मिलन की इतनी चटपटी लगी कि महाराज उसी समय पता नहीं कैसे झोपड़ी में आग लगी या बाबा नहीं लगा ली, और आंखें बंद करके झोपड़ी के अंदर बैठ गए। महाराज, उनको उस समय जीने की कोई इच्छा नहीं थी। विरह के भयंकर पीड़ा में थे वो।
उस अवस्था में आग झोपड़ी में ऐसी फैली ऐसी फैली कि उनको लगा कि अब उनका पूरा शरीर जल के ख़त्म होने वाला, लेकिन वो भाग नहीं रहे थे निकल के। धुआं और आग की लपटें फैली हुई थी चारों तरफ। और अचानक किसी ने बांह पकड़ करके बाहर खींच लिया और आवाज़ सुनाई पड़ी, धैर्य रखो, करह पर चले जाओ। अरे सारा झोपड़ा जल चुका था। जैसे कहा जाता है ना, आई मौज फकीर की दिया झोपड़ा फूंक, जला दिया सारा झोपड़ा। लेकिन भगवान ने उनको नहीं जलने दिया। ताकर दूत अनल जिह सिरिजा, जरा न सोत ही कारण कारज गिरिजा। तो जैसे हनुमान जी के लिए कहा गया ना, भगवान के दूत इसलिए जलने नहीं पाया आग में। ऐसे ही जल, पूरा जलते हुए झोपड़े के अंदर भी रत्ना बाबा जले नहीं। अथवा यूँ कहने जैसे प्रहलाद जी राम नाम के प्रताप से अग्नि में बैठे थे, जलते नहीं थे, ऐसे रत्ना बाबा सारी झोपड़ी जल गई लेकिन वो जले नहीं। और किसी ने बाँह पकड़ करके उनको खींच लिया और कह दिया, धीरज रखो, करह पर जाओ। तब उस आदेश को सुन करके वो करह जहाँ पूरे जीवन वो रहे हैं, करह के बाबा कहे जाते थे, उस जगह पर पहुंच गए भक्तों। अब भक्तों, रतन सिंह जो रत्ना बाबा आप कहे जाते थे, उनके अंदर राम मिलन की लालसा दिन रात बढ़ने लगी। जी छटपटाने लगा, प्रभु से कैसे मिलें, कब मिलें, और जो भगवान से मिले हुए वही तो राह बताते हैं। तो उनके गुरुदेव जो नूराबाद वाले तपसी बाबा थे, वो महान पुरुष थे। और वैसे उनका नाम था सीताराम दास, लेकिन तपस्या अधिक करते थे इसलिए तपसी बाबा कहे जाते थे। और गोकुल के प्रसिद्ध स्थान गोपाल घाट के महंत श्री भगवान दास जी महाराज ने उनकी दीक्षा की थी। तपसी बाबा जो रत्ना बाबा के गुरुदेव थे, उनके जो गुरुदेव भगवान दास जी जो गोकुल में रहते थे, वो तीन सौ वर्ष की आश्चर्यजनक आयु प्राप्त किए थे।
और उन्हीं के अलौकिक शिष्य थे तपसी बाबा, जो रत्ना बाबा अर्थात राम रतन दास जी के गुरुदेव थे। ये तपसी बाबा भी 117 वर्ष की दीर्घायु प्राप्त किए थे और मृत्यु के पूर्व ही अपने शिष्य एवं अनुयायी, अनुयायियों को सूचित किया था कि अमुक समय पर अमुक स्थान पर शरीर छोड़ेंगे। तो भक्तों, इसी उद्देश्य से समस्त शिष्य मंडली को लेकर श्री अयोध्या जी पधारे तपसी बाबा और मंदिरों में दर्शन करके सरयू तट पर पहुंचे। अगहनवदी एकादशी का दिन था। प्रातःकाल की आरती हो गई मंदिरों में और भगवान का चरणामृत भी पान कर लिया अपने ठाकुर जी का, सरयू जी का जल पान किया और आसन लगा के बैठ गए। चारों ओर शिष्यों ने राम नाम की ध्वनि प्रारंभ कर दी और सीताराम दास जी, जो राम रतन दास जी के गुरुदेव थे, तपसी बाबा कहे जाते थे, उन तपसी बाबा महाराज ने समाधिस्थ होकर अपने पांच भौतिक कलेवर का परित्याग किया और प्रभु के दिव्य धाम को पधार गए। इन्हीं को गुरु बनाया था, मैं आपको पहले बता चुका हूँ। तो शरीर छोड़ने के पहले इन्होंने गुरुदेव से राम मंत्र प्राप्त कर लिया और साथ साथ नरसिंह मंत्र की भी दीक्षा ली और तब करह के स्थान पर रहने लगे थे। और गुरुदेव ने अयोध्या जाने के पहले इनको, तपसी बाबा ने इनको राम मंत्र और नरसिंह मंत्र अयोध्या जाने के पहले दे दिया था और इनका नाम रत्ना बाबा की जगह राम रतन दास रख दिया था। बाद में Patiya Vale Baba लोग कहने लगे, लेकिन वास्तविक नाम तो राम रतन दास ही था, गुरुदेव का दिया हुआ नाम। और जहाँ पर रहते थे करह, वो सिद्धों का स्थल था भक्तों, लेकिन भयानक स्थल था। वहाँ दिन में भी सिंह गाय भैंसों की तरह घूमते थे। और उनके गुरुदेव ने समझाया था कि बेटो, बेटा देखो राम रतन दास, तुम करह में भजन करना, एक टूटा फूटा तिवारा है वहाँ, तिवारा वहीं वहाँ की बोली है भक्तों। आप ऐसा समझिए कि कोई टूटा फूटा कमरा। तो बाबा बोले, राम रतन दास वहाँ एक टूटा फूटा तिवारा है, रात के समय डर लगे तो उस पर चढ़ जाना, उसकी छत पर रहना, वहाँ सिंह बहुत घूमते हैं। तो समर्थ गुरु की आज्ञा शिरोधारी की और जन्म से ही निर्भय थे महाराज राम रतन दास तो। और फिर गुरुदेव का अभय अस्त्र प्राप्त कर लिया था तो डर क्यों इस बात की थी।
और प्रहलाद भक्त का आदर्श था इनके जीवन में कि भगवान का भजन करना है और निर्भय रहना है। राम रतन दास बाबा अब करह वाले बाबा हो गए थे, करह में भजन कर रहे थे। मैंने बताया करह जगह जो है, जो मुरैना और ग्वालियर के बीच में है, वो जगह सिद्ध स्थान है। बहुत पुराने ज़माने में सिद्ध महात्माओं ने भजन किया, किंतु वहाँ रहना कठिन था, क्योंकि वहाँ कोई भी रहता, कोई गांव नहीं, कोई कस्बा नहीं, बिल्कुल निर्जन स्थान, जंगली हिंसक जंतु हुई केवल उधर रहते थे। और भगवान नाम की निष्ठा वाले भजन करने वाले संत तो पहले रह चुके वहाँ। वहाँ जंगल में एक कुआं है जिसको सरयू जी बोला जाता है, तो वहीं रहते थे बाबा। और एक दिन एक विचित्र संत का उनको दर्शन मिला। जो संत तो कुल पाँच छः वर्ष के ही दिखलाई पड़ते थे, पाँच छः वर्ष का बालक, लेकिन उनकी सफ़ेद जटा थी और सफ़ेद दाढ़ी भी थी। और छः वर्ष के बच्चे को दाढ़ी तो होती नहीं, लेकिन सफ़ेद दाढ़ी थी और सफ़ेद जटा थी। तो उनको राम रतन दास जी ने हाथ जोड़ के प्रणाम किया और पूछा, आप कौन हैं बाबा? तो उन्होंने कहा, हम सिद्ध बाबा हैं। कहाँ रहते हो? हमें भी अपने स्थान का दर्शन करा दो। तो बोले चलो। तो राम रतन दास जी उनके पीछे पीछे गए। एक शिला जंगल में दिखाई उन्होंने। तो वो सिद्ध बाबा के पास अद्भुत शक्ति थी, देखने में छोटे से बच्चे थे, लेकिन सफ़ेद दाढ़ी बाल थे उनके। तो वहाँ उन्होंने दिखलाया पत्थर हटा करके कि नीचे धूनी लगी है, एक तलैया भी है, एक सरयू कुंड है, और बताया कि यहीं का जल वहाँ सरयू कूप में जाता है जहाँ तुम रह रहे हो। बहुत अद्भुत संत थे वो। कभी कृपा करते तो उस बालक संत के रूप में आते थे सिद्ध बाबा, और कभी सर्प रूप में आते थे, विशाल लंबे सर्प। उनको देख करके लोग भागते हैं, बहुत जोर से भागते थे, मीलों भागते थे लोग कि इतना भारी सर्प तो खा जाएगा। लेकिन राम रतन दास जी नहीं डरते थे। वो कहते थे कि ये सिद्ध बाबा आए हैं, सिद्ध बाबा, और सिद्ध बाबा कह के प्रणाम करते थे। और भक्तों, वो करह जो जगह है वो तो निर्जन जंगल है, वहाँ की झाड़ी में बैठे हुए भजन करते रहते थे राम रतन दास जी। और वहाँ कोई आता ही नहीं था तो मांगते किससे, बिन मांगे महान तपस्वी संत। लेकिन भगवान की भक्ति में ऐसे डूबे थे कि उनको कभी इच्छा ही नहीं होती थी कि वो कहीं शहर में, गांव में जाएं, वहीं जंगल में आनंद लेते रहते थे। पुराने ज़माने में कभी कोई एक ऐसे सिद्ध संत वहाँ रहे कि जिनके पास गायें थी बहुत ज़्यादा और अद्भुत शक्ति थी उन गायों में कि वो इतना दूध देती थी कि उनके पास एक कराह था, कहीं कड़ाह कड़ाह भी बोलते हैं और वो कहीं कहीं कराह बोलते हैं। वो उनका गायों के दूध से भरा रहता था, उबलता रहता था दूध, विशाल कड़ाह। तो जितने भी लोग उस रास्ते कोई भी आते, अधिकतर साधु संत ही निकलते थे, उनको भरपेट दूध पिलाया करते थे बाबा। तापने नहीं देते थे, बस दूध पियो और जाओ, इकट्ठा किसी को नहीं होने देते थे। सिद्ध पुरुष थे। तो उनकी तपस्थली होने के कारण कड़ाह और कराह नाम जो पहले था वही बाद में करह नाम हो गया। और वही करह जगह आज भी करह कहलाती है, वो करह वाले बाबा कहलाते थे राम रतन दास जी। फिर तो भक्ति के प्रताप से बड़े बड़े चमत्कार हुए, प्रभु की बड़ी कृपाएं प्रकट हुई, बहुत लीलाएं हुई ठाकुर जी की। उन सबको मैं आपको आगे सुनाऊंगा। आज बाबा को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।